अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जर्दे की रेसिपी। मीठे चावल भी बोलते हैं बहुत लोग इसको और zarda भी बोलते हैं। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप क्या बोलते हैं इस रेसिपी को। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई ले ली है मैंने, उसमें आधा चम्मच घी डाला है और दो तीन हरी इलायची और लौंग डाली थी, दो से तीन ही डाली है, ज़्यादा नहीं डाली है। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें मैं पानी डालूँगी। इससे क्या होगा, जो हम jarda बना रहे हैं उस उसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा एक। तो ये हल्का सा हो गया था, उसके बाद इसमें पानी डाला है। तो जितना आप चावल लोगे उसका दुगना पानी लेना है, क्योंकि हमको चावल को बॉईल करके लेना है। तो उसके उस जितना चावल लिया था मैंने उसका दुगना पानी डाल दिया है। उसके बाद फूड कलर डाला है। तो आप येलो या फिर ऑरेंज जो कलर आपको पसंद है वो कलर डाल सकते हो इसमें। तो कलर डाल दिया था मैंने। अभी इसमें कुछ नहीं डालना है, बस चावल धो के डालना है। तो मैंने बासमती चावल का यूज़ किया था, इसको पानी में भिगो लिया था दो घंटे के लिए और फिर डाला है। तो ये मैंने 300 ग्राम चावल से बनाए थे। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लेना। तो इसको हमको 80 परसेंट तक बॉईल करना है और बॉईल करके पानी जो है वो फेंक देना है, इसीलिए इसमें कुछ नहीं डाला है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साइड में जो घंटी का बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो ये देखिए सात से आठ आठ मिनट लगेंगे इसको बॉईल होने के लिए। तो ये देखिए बॉईल हो गया है ये। तो 80 परसेंट तक ही बॉईल करना है, ज़्यादा भी बॉईल नहीं करना, क्योंकि आगे हम इसको शक्कर डाल के और पकाएंगे। तो इसका पानी निकाल दिया है मैंने और साइड में रख लिया था इसको। उसके बाद आगे का प्रोसीजर करेंगे। तो एक कढ़ाई ले ली है मैंने, उसमें दो से तीन चम्मच के करीब घी लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। उसके बाद इसमें मैंने कुछ ड्राई फ्रूट और सूखा नारियल डाला है। आपको जो पसंद है आप वो काजू बादाम या पिस्ता आपको जो पसंद है वो डाल सकते हो। और उसके बाद हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो जो मैंने नारियल था, सूखा नारियल डाला था और काजू बादाम वो मैंने फ्राई कर लिए थे और ये मैंने चारोली फ्राई की है। तो घी बहुत कम डालना है, ज़्यादा घी नहीं डालना है। तो ये हल्का सा फ्राई हो जाए, उसके बाद जो चावल हमने बॉईल कर लिए थे ये देखिए वो डाल देने हैं इसमें।
और दो तीन मिनट तक भूनना है, ज़्यादा देर भी नहीं भूनना है इसको। और उसके बाद इसमें मैंने शक्कर डाली थी। तो अपनी मिठास के हिसाब से शक्कर डालिएगा। अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो ज़्यादा शक्कर डाल देना। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें अभी पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं होगा। बस इसमें शक्कर डालेंगे, जो शक्कर की चाशनी, सॉरी, शक्कर का जो पानी है वो छूटेगा, उसमें ये पक जाएगा। और क्योंकि एटी परसेंट तक पका है, ज़्यादा भी नहीं पकाना है, नहीं तो चावल टूट जाएंगे। अगर कम भी पके हो तो ये दम पे नहीं आएंगे, यानी परफेक्टली नहीं पकेंगे। तो शक्कर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है हमको। मिक्स करके मैंने इसको क्या किया था, ढक दिया था ताकि जो शक्कर है अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए मैंने ढक दिया है। अब दो तीन मिनट के बाद मैं इसको चेक कर लूँगी। तो ये देखिए थोड़ी थोड़ा सा पानी इसमें आपको लग रहा होगा, ये शक्कर का पानी जो है वो छूटा है। तो इसको अभी और रखना है ढककर और स्लो फ्लेम पे ही रखना है, फुल फ्लेम पे मत रखना, नहीं तो क्या होगा चावल दम पर नहीं आएंगे, पकेंगे नहीं और नीचे से जल जाएंगे। तो मैं इसको फिर से ढक के रख लेती हूँ और एक बार चेक कर लेंगे ये प्रॉपर से बने या नहीं। तो पूरा पानी भी ड्राई हो गया इसका, चाशनी अच्छे से, सॉरी शक्कर अच्छे से मेल्ट हो गई है इसमें। और जैसे कि मैंने आपको बोला, आप अपने मिठास के हिसाब से शक्कर डाल देना इसमें। और जो ड्राई फ्रूट थे मैंने थोड़े से रख लिए थे साइड में डेकोरेट के लिए, और थोड़े मैंने इसमें डाल दिए हैं, ये देखिए। तो आपको जो पसंद हो वो ड्राई फ्रूट आप इसमें डाल देना। आप बारीक भी कट कर सकते हो या अपने हिसाब से बड़े पीसेस भी रख लेना। तो ये निकाल निकाल लिया है मैंने, डिश आउट कर लिया है प्लेट में। मैंने इसको डेकोरेट करने के लिए मावे का भी यूज़ किया है। अगर आपके पास नहीं हो तो आप ऐसे भी सर्व कर लेना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में ये राइस। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अगर मीठा खाने का मन करे तो आप ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साइड में जो घंटी का बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो ये मैंने सूखा नारियल ऊपर से डेकोरेट किया है और मेरे पास चेरी थी वो रख दी थी मैंने ताकि दिखने में अच्छा दिखे। और थोड़े से ड्राई फ्रूट जो मैंने साइड में रख लिए थे वो ऊपर से डाल दिए हैं इस तरीके से डेकोरेट करने के लिए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching, keep supporting.